नमस्कार दोस्तों, Travel IQ सर्विसेज में आपका स्वागत है। आज का ये वीडियो IRCTC एजेंट लॉगिन में train ticket कैसे book करना है इसके बारे में है। तो चलिए सीधा आईआरसीटीसी की वेबसाइट पर चलते हैं और आपको बताते हैं कि train ticket कैसे book करना है। लॉगिन करने के तुरंत बाद आपको ऐसा स्क्रीन नजर आएगा जो कि अभी आपकी स्क्रीन पर है। यहाँ पर सबसे पहले कॉलम में आपको अपना बोर्डिंग स्टेशन लिखना है कि जहाँ से आपको जर्नी शुरू करनी है। हम मान लेते हैं हमें बेंगलोर से जर्नी स्टार्ट करनी है और जब ड्रॉप डाउन में स्टेशन आएगा हमें एक स्टेशन सिलेक्ट करना है। उसके बाद हमें अपना डेस्टिनेशन स्टेशन टाइप करना है और फिर उसको भी सिलेक्ट करना है। ध्यान रहे कि स्टेशन को सिलेक्ट जरूर करें, टाइप करके नहीं करेंगे तो आपका सर्च में ऑप्शन नहीं आएगा। अब आपको ट्रेन का जर्नी डेट सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको सर्च पर क्लिक करना है। सर्च क्लिक करने के बाद आपको स्टेशन की जितनी भी ट्रेन्स हैं वो सारी ट्रेन्स आपको यहाँ पर डिस्प्ले आ जाएंगी। अब किस क्लास में आपको जर्नी करना है, किस ट्रेन में करना है वो आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करते ही ये बुक ऑफ नाउ का ऑप्शन जो है एक्टिवेट हो जाएगा। बुक नाउ पर क्लिक करने के बाद आपको ये कुछ कंडीशन बताएगा और वो उसको आपने I agree करना है। You search trains for SBC to NDLS but booking from SBC to Nizamuddin, do you want to continue. अब इसने ये बताया है कि हमने जब सर्च किया था तो हमने एसबीसी यानी कि बेंगलोर से नई दिल्ली स्टेशन लिया था, लेकिन जो ट्रेन हमने सिलेक्ट की है वो बेंगलोर से निजामुद्दीन स्टेशन के लिए है, तो हमें ये ठीक लगता है और इसको हम येस कर देते हैं। अब नेक्स्ट पेज जो है पैसेंजर डिटेल्स एंटर करने के लिए है। यहाँ पर सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो बोर्डिंग स्टेशन आएगा। आप बोर्डिंग स्टेशन पर क्लिक कर कर यहाँ से बोर्डिंग स्टेशन भी चेंज कर सकते हैं। और ये पहला कॉलम जो है ये पैसेंजर डिटेल डालने के लिए है। अब यहाँ पर हम पैसेंजर के डिटेल्स को एंटर करेंगे और अगर एक और पैसेंजर ऐड करना है तो ऐड पैसेंजर पर क्लिक करके यहाँ से दूसरा पैसेंजर भी हम ऐड कर सकते हैं। अब मान लीजिए दूसरा पैसेंजर एक चाइल्ड है जिसकी उम्र 12 साल से कम है, तो जैसे ही हम उसकी 12 साल से कम एज एंटर करेंगे तो नीचे की तरफ अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन आया ऑप्ट चाइल्ड बर्थ। अगर आप इस ऑप्ट चाइल्ड बर्थ को हटा देंगे तो आपको चाइल्ड का डिस्काउंट मिल जाएगा, लेकिन उस टिकट पर आपको बर्थ नहीं मिलेगा। तो इसलिए इसको टिक ही रहने दें और पूरा फेयर देकर आप सीट जरूर लें। उसके बाद आपको पैसेंजर का मोबाइल नंबर एंटर करना है। यहाँ पर ध्यान रखें कि पैसेंजर का मोबाइल नंबर बिल्कुल सही सही एंटर करें, क्योंकि अगर गलत मोबाइल नंबर आप एंटर करते हैं तो आपको कैंसिलेशन के टाइम पर रिफंड में समस्या हो सकती है, क्योंकि अगर आप ओटीपी को वेरीफाई नहीं कर पाए तो आपको रिफंड वापस नहीं मिलता है। अब यहाँ पर आपको डेस्टिनेशन एड्रेस डालना है कि पैसेंजर को दिल्ली में या जहाँ पर वो जा रहे हैं वो किस जगह पर वो जाएंगे। तो यहाँ पर हमने डेस्टिनेशन एड्रेस डाल दिया।
यहाँ पर आप पिन कोड एंटर करेंगे। जैसे ही आप पिन कोड एंटर करेंगे, आप नीचे देखेंगे तो स्टेट और सिटी सिलेक्ट हो जाएगा। आपको केवल पोस्ट ऑफिस सिलेक्ट करना है। उसके बाद अगर आप किसी कंपनी का टिकट बुक कर रहे हैं तो यहाँ पर उस कंपनी का जीएसटी नंबर डाल दें। कंसीडर फॉर ऑटो अपग्रेडेशन। अब इसमें क्या रहता है, मान लीजिए आपने थर्ड एसी का टिकट लिया और किसी कारणवश से एसी टू या फर्स्ट एसी में सीट्स खाली रह गई, तो आपको कंसीडर किया जाएगा अपग्रेड करने के लिए। Book only if confirm berths are allowed. इसका मतलब ये है कि आपका टिकट तभी बुक हो जब कंफर्म टिकट हो। वैसे तो हमने कंफर्म अवेलेबिलिटी पर ही क्लिक किया था, लेकिन कई बार टिकट बुक करते करते ही वेटिंग लिस्ट आ जाता है, तो ऐसी सूरत में अगर आप इसको क्लिक करेंगे तो आपका वेटिंग का टिकट नहीं मिलेगा। रिजर्वेशन चॉइस में ये डिफरेंट ऑप्शंस हैं। Book only if berth are allotted in same coach, only if at least one lower berth is allotted, only if two lower berth are allotted. ये तीनों चीज़ खुद ही सेल्फ एक्सप्लेनेटरी हैं, तो हम आगे चलते हैं। यहाँ पर आप इंश्योरेंस के लिए पूछते हैं कि इंश्योरेंस को येस या नो ये जरूर करना होगा। आइदर आप येस करेंगे या नो करेंगे। अगर इसको सिलेक्ट नहीं करेंगे तो नेक्स्ट पेज पर नहीं जाएगा। हम इसको येस सिलेक्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पर पेमेंट मोड के लिए ये पूछता है कि आपको payment through credit, debit card, net banking, wallet से करना है या थ्रू भीम यूपीआई करना है। अब यहाँ पर ध्यान रखें कि एजेंट लॉगिन में सिर्फ पहला वाला ऑप्शन ही काम करता है, पे थ्रू भीम यूपीआई ये एजेंट लॉगिन में अवेलेबल नहीं होता है। तो पहला ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे और कंटिन्यू पर प्रेस करेंगे। कंटिन्यू प्रेस करने के बाद आपको नेक्स्ट पेज जो डिस्प्ले होगा ये आपका रिव्यू जर्नी रहता है। आपको यहाँ पर पूरा डिटेल दोबारा से चेक करना है कि आपने क्या एंटर किया था। अब थोड़ा डिटेल में समझा देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर ये आपका ट्रेन का नाम और ट्रेन नंबर है। उसके बाद इस कॉलम में आपको ये बताते हैं कि ये जो ट्रेन है ये रात को आठ बजे चलेगी, जो कि के एस आर बेंगलुरु स्टेशन से चलेगी, 26 अगस्त को चलेगी। टोटल जर्नी टाइम जो है 33 घंटे 30 मिनट रहेगा और 28 अगस्त शनिवार को सुबह साढ़े पाँच बजे ये निज़ामुद्दीन स्टेशन पर पहुंच जाएगी। अवेलेबल सीट्स जो है 264 है और आपने one adult and one child को सिलेक्ट किया है। जनरल कैटेगरी है और बोर्डिंग आपकी के एस आर बेंगलुरु से है। यहाँ पर आपको पैसेंजर डिटेल दिखाता है, यानी कि आप सारे डिटेल फिर से चेक करें तो यहाँ पर आपको जो भी ऊपर लिखा है आपको वो टाइप करना है। टाइप करने के बाद आपको कंटिन्यू पर प्रेस करना है। कंटिन्यू प्रेस करने के बाद ये फाइनल आपका पेमेंट पेज होता है। यहाँ पर आपको R D S U R L पर क्लिक करना है। R D S U R L पर क्लिक करने के बाद आपको Travel IQ पर क्लिक करना है और उसके बाद पे एंड बुक करना है। कुछ एजेंट्स को प्रॉब्लम ये आएगा कि यहाँ पर ये R D S U R L का ऑप्शन नज़र नहीं आएगा।
ऐसे केस में उनको ब्राउज़र की कैशे और हिस्ट्री को क्लियर करना होता है। ब्राउज़र की कैशे हिस्ट्री क्लियर करने के लिए आप कंट्रोल शिफ्ट और डिलीट को एक साथ प्रेस करेंगे और आपको क्रोम ब्राउज़र में एक ऑप्शन आएगा क्लियर डाटा। वहाँ पर ऑल टाइम सेलेक्ट करके आपको डाटा क्लियर करना है और फिर से ट्राई करना है, फिर आपका ये ऑप्शन वापस आ जाएगा। अभी फ़िलहाल हमने इसको सिलेक्ट किया और अभी हम पे एंड बुक का बटन प्रेस करेंगे। आपको एक पेमेंट गेटवे पेज पर ले आया है। यहाँ पर आपको क्रेडेंशियल एंटर करने हैं जो कि रेल आईडी और रेल पासवर्ड है। ये आपको Travel IQ द्वारा आपकी ईमेल पर दिया जाएगा। वहाँ से आपको आईडी पासवर्ड लेकर यहाँ पर पुट करना है और फिर पे नाउ का बटन प्रेस करना है। पे नाउ का बटन प्रेस करने के बाद आपका पीएनआर जनरेट हो जाएगा और आपकी स्क्रीन पर आपका टिकट शो हो जाएगा। धन्यवाद।